वेलकम इन ओनलाइन क्लास आपको कोई ने रहा था कि जो भी उसका कोई भी मतिरियल को जो उसका लुख होता है को उसकी अपिरियंस कहाती है that means हमने उसमें यी ची study करी थी कि आपको कोई material है अगर वो shine करता है या अगर वो नहीं करता है तो वो उसका कह है look है कि वो किस तरीकर आपका दिखता है आपके कुछ materials ऐसे होते हैं जो shine करते हैं और कुछ continuous ऐसे हो तो shine नहीं करते हैं First of all thing हमने बात करें थे कि gold like इस प्लास्टिक वोड है नोग शाइन नहीं होता है आपने घर पे कि जो आपकी ममा का वी ब्रेसलेट है वो क्या होता है अगर महीं नों किसी वुड़न पीस की बात देंगे घर पे जो भी आपका लगती का कोई समाल होगा तो वो शाइन नहीं होता है अपयर्टिक की करता है तो वह उसकी पीस्ता प्रॉपर्टी की आपकी प्लास्ट इसस гру producing की ऑग झाफिगी those materials which can be compressed ऐसे materials जिनको हम compress कर सकते हैं दबा सकते हैं और scratch और कुछ scratch कर सकते हैं are called soft materials ओकी जैसे आपका ये cotton है ये cotton है घर के आपकी दूली होते है cotton जिससे आपके करते हैं बाती बनाते हैं तो मुखे हैं आपकी soft materials हैं जिनको हम compress कर सकते हैं और easily इसको scratch कर सकते हैं तो those materials which can easily compress उपको दबा सकते हैं easily और इसको scratch कर सकते हैं वो आपके कहते हैं आपके soft materials examples are cotton and sponge जो आपके sponge होता है बरत्तों वाला दिश्वास पार होता है उसके साथ भी sponge मिलता है न तो वो भी जिसका example होगा आपका soft materials का because we can easily compress those materials and second one hard materials जो ऐसे materials होंगे जिनको compress करने में थोड़ी difficulty आएगी जैसे आपका वोई wooden piece हो सकता है अगर आप उसको compress करेंगे तो वो बहुत hard होगा ना compress करने में so those materials which are difficult to compress और difficult to stretch तो वो ऐसे material इंको आपको difficult होगे compress करने में simply और आपको scratch नहीं कर सकते हैं तो ऐसे materials क्या करेंगे आपके hard materials examples are iron, wood, etc. और में बहुत सारे materials होगे जो क्या आप सकते हैं difficulty होगे और आपको compress करने में को दबाने हैं okay then coming to the next point in solubility and solubility of the material okay so आपको जो आपकी solubility होगी soluble materials होगे आपने घर के देखा है हम लोग क्या करते हैं नीमगू पानी बनाते हैं बनाते हैं ना तो उसमें सबसे बेले हम क्या करते हैं पानी में हम सबसे बेले हम अगर अगर चीनी का सरबर बनाए तो उसमें क्या करेंगे एक स्पून हम इसमें शुगर एड़ करेंगे ओकी अगर हम इसमें एक स्पून हम शुगर एड़ करेंगे तो क्या होगा पान जो शुगर आपकी जो शुगर के जितने पी आपकी पार्टिकल होगे वो इसमें घुल जाते है है ना तो शुगर क्या होगा इसमें शॉल्यूबल, शॉल्यूबल केशंगर कासे, विक्रस वो उस पाने में क्या होता पूरी से खुल जाता है शुल्यूबल खुल जाता है, इसेलिए जो आपकी 3rd property है, materials की वो क्या है soluble होना या solubility तो soluble materials आखे क्या होगे ऐसे materials जो पानी में पूरी तरीके से घुल जाएंगे those substances those substances or materials they can disappear completely disappeared completely in water and called soluble आपने चीनी डाली पानी में तो चीनी पूरी तरीके से क्या होगे पानी में खुल गई और आपको देखता है तो चीनी दुगायब होगे पानी से तो वो ही आपको कहे soluble material है दो substances का material which ने disappeared completely in water are called soluble material और soluble and इसी के opposite आपके कुछ materials ऐसे भी होते है जो पानी में नहीं गुलते है जैसे अगर आप उसमें sand डालों पांचीनी के लिए आप उस अगरस पाथ के डालों में sand और या रेग जो आप घर में होती है या आप उसमें के डालों पद्धर अगर दुनकर अगर आप आप तो हो गुलेगा नहीं गुलेगा so those materials are called insoluble materials insoluble material या insoluble substances simply begins practice as follow those substances which cannot not disappear in water are called insoluble materials so soluble या उपने नहीं पूरी तरिकी से घुल जाते हैं और insoluble ऐसे materials जो पानी में पूरी तरिकी से नहीं गुलते हैं अगर आप रहेत को पानी में डाल देंगे water में डाल देंगे तो वो नहीं गुलती है तो वो क्या हो गया आपर example हो गया insoluble so today we studied about hardness and softness of material as well as insoluble and the soluble materials okay that's all for today I will meet you in my next video thank you